गुड मॉर्निंग फिफ्थ क्लास बेटा, हम लोगों ने Hindi Reader में पार्ट बारह पढ़ा था तो चैप्टर की रीडिंग तो हमने कर ली थी। अभी इस वीडियो में मैं आप लोगों को इसके शब्दार्थ और इसके एक्सरसाइज पार्ट बता दूँगी, जो कि आप लोगों को एज अ होमवर्क अपने नोटबुक में कंप्लीट करना है। इसकी पीडीएफ भी आपको मिल जाएगी तो उसमें से आप अपना वर्क कंप्लीट कर सकते हैं। तो देखो, शब्दार्थ से स्टार्टिंग करते हैं। शब्दार्थ में फ़र्स्ट है चिल्लाना। चिल्लाने का क्या अर्थ होता है? ज़ोर से आवाज़ देना। फिर है लड़ाई। लड़ाई का मतलब झगड़ा। फिर है इशारा। इशारा का मतलब संकेत। विसल यानी सीटी। फिर है उच्चारण। उच्चारण मतलब बोलना। दौरान का अर्थ है बीच में। ठहाका का अर्थ है हंसने का ज़ोर का शब्द। गंभीर का अर्थ है अत्यधिक। शिष्टाचार का अर्थ है अच्छा सभ्य व्यवहार। अनुशासन का अर्थ है नियमबद्ध आचरण। लालसा का अर्थ है इच्छा। शाबाश का अर्थ है धन्यवाद। विपक्षी का अर्थ है दूसरी टीम जिसके साथ खेलते हैं। नेक्स्ट देखिए, फिर है आपका पाला यानी विपक्षी टीम का कोट। फिर है निर्धारित यानी कि निश्चित। फिर है अंतराल का अर्थ है खाली समय। आवश्यक का अर्थ है ज़रूरी और लालसा का अर्थ है इच्छा। अंक का अर्थ है नंबर, विभिन्न का अर्थ है अनेक, अंतर्गत का अर्थ है अधीन, ज़्यादा का अर्थ है अधिक, विजेता का विजेता का अर्थ है जीतने वाला। महाद्वीप द्वीपों को मिलाकर बना एक भूभाग। चैंपियन प्रतियोगिता में सबको जीतने वाला क्या कहलाता है? चैंपियन कहलाता है। मदद यानी सहायता, प्रोत्साहन यानी बढ़ावा, मेहनत यानी परिश्रम और एकाग्रता यानी ध्यानपूर्वक। तो ये तो हुए हमारे शब्दार्थ। अब हम इसका एक्सरसाइज पार्ट डिस्कस करते हैं। ये लिखे वाले भाग से आपको अपने नोटबुक में लिखना है। सही उत्तर का क्रमाक्षर छांटकर कोष्टक में लिखें। पहला प्रश्न है, भारत कबड्डी में कौन से महाद्वीप का चैंपियन है? तो हमने चैप्टर में पढ़ा था कि भारत कबड्डी में पूरे एशिया में नंबर वन पे है, तो इसका आंसर होगा एशिया। नेक्स्ट है, कबड्डी के लाभ होते हैं। कबड्डी के क्या लाभ हैं? उत्तम स्वास्थ्य, सुगठित शरीर, मानवीय गुण और उपयुक्त सभी। तो ये सारे लाभ हैं हमें, तो इसका आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी, यानी कि ये सभी। नेक्स्ट है, इनमें से जो सेंटेंस सही है उसको सही बताना है, जो गलत है उसको गलत बताना है। कबड्डी में पकड़े जान पकड़ने वाले को कैचर कहते हैं, बिल्कुल सही। कबड्डी देने वाले को रेडर कहा जाता है, ये भी करेक्ट है। खेलते समय एक दल में आठ खिलाड़ी होते हैं। हमने पढ़ा था कबड्डी में कितने खिलाड़ी होते हैं, एक तरफ एक तरफ सात खिलाड़ी होते हैं, लेकिन इसमें आठ लिखा है तो ये गलत है। नेक्स्ट है, भारत कबड्डी में एशियन चैंपियन है, बिल्कुल है, करेक्ट। फिर देखो रिक्त रिक्त स्थानों की पूर्ति करें। नियमों के साथ खेलने से आनंद डैश जाएगा। अगर हम नियमों के साथ खेलेंगे तो हमारा आनंद जो है, हमारा जो खुशी है वो बढ़ जाएगी या घट जाएगी? तो नियमों के साथ खेलने से आनंद बढ़ जाएगा। खेलो तो इतना खेलो कि खेल डैश बन जाए, क्या बन जाए, लड़ाई या पढ़ाई? तो इसका होगा पढ़ाई बन जाए।
प्रतियोगिता में मैच कराने वाले को डैश कहा जाता है। जो होता है, जब गेम चल रहा होता है तो जो सारे डिसीज़न लेता है और जो मैच करवाता है, वो कौन होता है? वो निर्णायक होता है या वकील होता है? तो वो होता है निर्णायक, ठीक है? फिर देखिए, कबड्डी के कोर्ट की लंबाई और चौड़ाई कितनी होती है? हमने चैप्टर में पढ़ा था कि कबड्डी कोर्ट की लंबाई कितनी होती है? 11 मीटर और चौड़ाई कितनी होती है? 8 मीटर होती है, ठीक है। फिर है, कबड्डी खेल के मुख्य लाभ लिखिए, है ना, हमें क्या फ़ायदे होते हैं वो लिखिए। तो हमने लिखा, कबड्डी के खेल से शरीर स्वस्थ व सुगठित, दिमाग तेज व मन प्रसन्न रहता है तथा देश के लिए खेलने की भावना जागती है। फिर हमसे पूछा गया खेल को कैसे खेलना चाहिए। हमने आंसर दिया, खेलों को पढ़ाई की तरह पूरी मेहनत, लगन व एकाग्रता से खेलना चाहिए। यानी कि जैसे हम लोग पढ़ाई करते वक्त पूरी मेहनत करते हैं, पूरे लगन से पढ़ते हैं, पूरा ध्यान देकर पढ़ते हैं, ठीक उसी तरह हमें खेलते टाइम भी पूरी मेहनत, लगन और एकाग्रता से खेलना चाहिए। सेवेंथ है, इनके बारे में क्या समझे, उत्तर लिखें। रेडर से आप क्या समझते हैं, कैचर से आप क्या समझते हैं, निर्णायक से आप क्या समझते हैं और कबड्डी कोर्ट से आप क्या समझते हैं। तो पहला है रेडर। रेडर से हम क्या समझते हैं, कबड्डी देने वाले को रेडर कहा जाता है। सेकंड है कैचर। कैचर कौन होता है, जो कि जो रेडर आया उसको पकड़ने वाले कौन होते हैं, वो कैचर होते हैं। कबड्डी में पकड़ने वाले को कैचर कहा जाता है। निर्णायक कौन होता है, जो सारे डिसीजंस लेता है, ठीक है। तो मैच खेलने खिलाने व निर्णय देने वाले को निर्णायक कहते हैं। नेक्स्ट है कबड्डी कोर्ट। कबड्डी कोर्ट क्या होता है, जिस मैदान पर कबड्डी खेली जाती है उसे कबड्डी कोर्ट कहते हैं। जिस मैदान पर कबड्डी खेली जाती है उसे क्या कहते हैं, उसे हम कब, कबड्डी कोर्ट कहते हैं। फिर देखिए भाषा की बात आपको ये भी करना है। फर्स्ट है नीचे लिखे शब्दों के विलोम शब्द लिखें। विलोम विलोम शब्द का क्या अर्थ होता है, ऐसे शब्द जो एक दूसरे के उल्टे अर्थ देते हैं उन्हें हम विलोम शब्द कहते हैं। तो ज़्यादा का क्या हो जाएगा, कम, सरल का जटिल, दंड का पुरस्कार। फिर देखिए सु प्लस गठित मिलकर सुगठित बना, यहाँ पर सु शब्दांश का प्रयोग हुआ है। आप भी सु शब्दांश जोड़कर नए शब्द बनाइए। जैसे यहाँ पर सु प्लस गठित होकर सुगठित बना है, वैसे ही हमें सु जोड़ के नए नए शब्द बनाने हैं। तो हमने सु में रमय जोड़ा तो सुरमय बन गया, हमने सु में काल जोड़ा तो सुकाल बन गया, हमने शील में सु जोड़ा तो सुशील बन गया, हमने मार्ग में सु जोड़ा तो सुमार्ग बन गया। अब देखिए ये भी करें, आपके आसपास खेले जाने वाले खेलों की सूची बनाएँ, यानी कि आप लिस्ट बनाइए कि आपके आसपास कौन-कौन से गेम्स खेले जाते हैं। तो यहाँ पर हमने उत्तर दिया, हमारे आसपास सितोलिया, छुअम छाई, कोड़ा है मार खाई, cricket, volleyball, football, kho kho, tennis, hockey आदि खेल खेले जाते हैं। ठीक है, तो जो भी गेम्स हमारे आसपास खेले जाते हैं मोस्टली उनके सारे नाम इसमें हैं। अगर आप चाहें तो आप अपनी तरफ से और नाम भी जोड़ सकते हैं।
नेक्स्ट है, साथियों के साथ कबड्डी के नियमों को जानें, दूरदर्शन अथवा खेल प्रतियोगिता को देखकर कबड्डी जानने समझने का प्रयास करें, ठीक है। वैसे तो इस चैप्टर से हमें कबड्डी के बारे में बहुत नॉलेज मिल चुकी है ना, बहुत ज्ञान मिल चुका है, पर इस क्वेश्चन में क्या कह रहे हैं कि आप लोग दूरदर्शन देखो या फिर अगर कहीं पर कबड्डी खेली जा रही है टीवी पर या कहीं पर भी, तो उसको देखकर उसके नियमों के बारे में जानो। तो हमने ऊपर उत्तर दिया, देखो कबड्डी में पंद्रह पंद्रह मिनट की दो पारियां होती है। हमने चैप्टर में पढ़ा पढ़ा था कि पंद्रह पंद्रह मिनट की दो पारियां होती है और इन दोनों पारियों के बीच में पाँच मिनट का गैप होता है, ठीक है, बीच में पाँच मिनट का अंतराल होता है। प्रत्येक टीम में सात सात खिलाड़ी होते हैं, एक टीम में भी सात और दूसरी टीम में भी सात, तो सात सात खिलाड़ी होते हैं। रेडर जितने खिलाड़ियों को छूकर सुरक्षित वापस अपने कोर्ट में चला जाए उतने अंक रेडर को मिलते हैं, है ना। जैसे कबड्डी कबड्डी बोलते हुए आप गए और आप जितने लोगों को छूकर वापस आ गए सुरक्षित, तो उतने ही पॉइंट आपको मिलते हैं। और अगर आपको पकड़ लिया गया है, आप रेडर हो और आपको पकड़ लिया गया है, तो क्या होता है, ऑपोजिट टीम को वन पॉइंट मिल जाता है, एक अंक मिल जाता है। तो इसी तरह अंत में समय पूरा होने पर ज़्यादा अंक प्राप्त करने वाली टीम को विजयी विजयी घोषित किया जाता है, ठीक है। लास्ट में जिसको सबसे ज़्यादा अंक मिलता है और वो क्या बन जाता है, वो विजयी बन जाता है, वो जीत जाता है। तो ये हुआ हमारा पार्ट बारह पूरा, जिसकी रीडिंग भी हो गई, एक्सरसाइज पार्ट भी हो गया, शब्दार्थ भी हो गए, ठीक है। ये पूरा वर्क आप अपने नोटबुक में कंप्लीट कर लेना जो भी मैंने समझाया है, ठीक है। और इस चैप्टर से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप मुझसे हिंदी की लाइव क्लास के टाइम पर पूछ सकते हैं। मिलेंगे हम लोग अपने फिर अपने नेक्स्ट क्लास में। Till then do your work, take good care of yourself, bye.